हेयर लॉस पैटर्न सभी में डिफरेंट होता है। कुछ लोगों में क्राउन एरिया इफेक्ट होता है, कुछ लोगों में जो मिडिल पार्टीशन होती है यानी कि जो मांग होती है वो काफी चौड़ी हो जाती है, कुछ लोगों में ये जो Hairline होती है ये पीछे की तरफ भाग जाती है या फिर इनमें गैप आ जाते हैं जैसे कि मेरे साथ भी है। कुछ लोगों में सिलेक्टिव हेयर लॉस होता है यानी कि कुछ सेक्शंस में ही हेयर थिनिंग हो जाती है। कुछ लोगों ने रजिस्टर भी किया है कि जब वो मिडिल पार्टीशन करके दो चोटी बनाते हैं तो एक चोटी मोटी और एक चोटी पतली हो जाती है। ऐसा आपके साथ है क्या? अगर आपको सिलेक्टिव हेयर लॉस हो रहा है या होता है तो आज की रेमेडी आपके लिए कमाल कर सकती है। आपको विद इन अ वीक दिखेगा कि आपके बेबी हेयर आ रहे हैं और तीन हफ्तों के अंदर अंदर वो एरिया आपका बहुत आसानी से ग्रो कर जाएगा और आपको बहुत अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। तो अगर आप विटनेस करना चाहते हैं मैजिक तो आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my wonderful people present over here. Welcome back to the channel. I hope you all are doing amazingly great. अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज के Video में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ आपके सिलेक्टिव हेयर लॉस को फिक्स करने के लिए एक बेहतरीन सी रेमेडी जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी Hairline को फिक्स कर सकते हैं। आपकी वो जो वो छोटी सी हेयर ग्रोथ है ना, जो हेयर लेंथ है जो बढ़ते तो है लेकिन आपकी नॉर्मल लेंथ को अचीव नहीं कर पाते, उसके लिए आपको क्या क्या रेमेडियल एक्शंस करने चाहिए। बहुत आसान है, घर की चीज़ों से ही हम इसको करने वाले हैं जैसा कि हमेशा करते हैं और बेहतरीन रिजल्ट्स आपको देने वाले हैं। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, ये नेचुरल रेमेडी है, रिजल्ट्स देने में थोड़ा सा समय ले सकती है। इफ एट ऑल आपको ऐसे जन हैं जिन्होंने कभी नेचुरल रेमेडीज़ का you know इस्तेमाल नहीं किया है, इनको ट्राई नहीं किया है, लेकिन अगर आप नेचुरल रेमेडीज़ ट्राई करते रहते हैं, अच्छा बैलेंस बनाते हैं तो आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स भी मिल सकते हैं। तो बी पॉजिटिव, इन सभी चीज़ों पर विश्वास कीजिए, इन इंग्रेडिएंट्स के बारे में पढ़िए, अपने आप को पॉजिटिव रखिए और फिर देखिए क्या कमाल होता है। इस रेमेडी को करने के लिए बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स आपके किचन से ही हमें चाहिए। सबसे पहले चाहिए एक पैन जिसमें आपको लेना है approximately half litres of water. इस पानी में अब हमें इन्फ्यूजन करना है कुछ बहुत ही स्ट्रॉन्ग चीज़ों का जो कि लेटर ऑन हमारे स्कैल्प के लिए एक मसाजिंग टॉनिक का काम करने वाला है। जैसे ही पानी बॉईल करने लगे हम अपने पावरफुल इंग्रेडिएंट्स का इन्फ्यूजन इसमें स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो आपको यहाँ पर लेना है वो है one tablespoon of nigella seeds यानी कि कलौंजी के बीज। अगर आप इस पूरे के पूरे टॉनिक में सिर्फ इसी का टॉनिक बना लेना और कुछ ना डालें, मुझे यकीन है कि वो भी काम करेगा। जी हाँ, ये इतना पावरफुल है आपके बालों में बहुत सारे बेटर ऑफ रिजल्ट्स देने के लिए, hair regrowth के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एंटीऑक्सीडेंट्स जो कि इसमें भरपूर मात्रा में मौजूद है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है आठ से दस क्लोव्स यानी कि लौंग। लौंग एक स्पाइस है, आप सभी जानते हैं, और इसका इन्फ्यूजन एक बहुत ही अच्छा ऑयल रिलीज करता है आपके टॉनिक में, जो कि ब्लड का सर्कुलेशन आपके स्कैल्प में बुलाता है, स्पेसिफिकली उस एरिया में बुलाता है जिसकी वजह से वहां पर जो ऑक्सीजन का सप्लाई है वो भरपूर मात्रा में रहता है और किसी भी प्रकार का कोई भी फ्री रेडिकल डैमेज वहाँ पर नहीं हो पाता है। तो आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली क्लोव्स के बारे में पढ़ना है और उसका इन्फ्यूजन यहाँ पर करना है। तीसरा पावरफुल इंग्रेडिएंट जिसका इन्फ्यूजन हम यहाँ पर करेंगे वो है चार से पाँच कलियाँ ऑफ लहसुन। जी हाँ, गार्लिक क्लोव्स। गार्लिक के बारे में अगर मैं आपसे कहना चाहूँ कि ये औषधीय तत्व रखता है तो बिल्कुल भी गलत नहीं है। ये आपके नर्वस सिस्टम के लिए एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेमेडी है और आपके बालों के सिस्टम के लिए भी। ये आपके बालों को इस प्रकार की स्ट्रेंथ देता है। बहुत सारे लोग लिखते हैं कि हमारे बेबी हेयर तो आते हैं लेकिन वो नेचुरल जो आपकी लेंथ है वो कभी अटेन ही नहीं कर पाते। गार्लिक इज द रीजन कि वो बेबी हेयर अपनी नेचुरल लेंथ, अपनी नॉर्मल लेंथ को अटेन करेंगे और बीच में झड़ेंगे नहीं। स्ट्रेंथ के लिए हम यहाँ गार्लिक का इस्तेमाल कर ले, कर रहे हैं। तो चार से पाँच कलियाँ आप रैंडमली कट कर दीजिए, आपको खाने के लिए नहीं बनाना है, जस्ट रैंडमली उसको डाइस करिए और इस पानी में डाल दीजिए। लास्ट इंग्रेडिएंट जो हम यहाँ पर लेंगे वो है अदरक, यानी कि, अ, जिंजर। इसको आप यू नो पतले पतले स्लाइसेस काट लीजिए और इसी, अ, टॉनिक में, इसी डिकॉक्शन में ले लीजिए और इसको अच्छे से खौलने दीजिए। आप चाहें तो इसको ढककर रख सकते हैं ताकि अच्छे से इन्फ्यूजन हो जाए। तो इस डिकॉक्शन को आपको तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये जो टॉनिक आपने प्रिपेयर किया है ये अप्रॉक्सीमेटली 200 ml तक ना रह जाए। हमें एकदम कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में ये सारी चीज़ें चाहिए। जब ये अप्रॉक्सीमेटली आधे से भी कम हो जाए, आप फ्लेम को कर दीजिए बंद और इसको आप ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए आप इसको स्ट्रेन करके एक ग्लास बॉटल में प्रेफरेबली ले लीजिए और उसके बाद आप इसे रेफ्रिजरेटेड ही रखेंगे जब भी आपको इस्तेमाल करना है। Now for the application you have to be very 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 careful. Number one, इसमें बहुत स्मेल आती है। नंबर टू, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए आपको पॉजिटिव होना पड़ेगा। इसको अच्छे से पैच टेस्ट ले लीजिए, इत्मीनान कर लीजिए कि आप इसके लिए पॉजिटिव हैं, उसके बाद ही शुरुआत कीजिए। आप एक कॉटन पैड में इसको ले लेंगे, आ, आप चाहें तो इसको पंप बॉटल में भी स्टोर कर सकते हैं ताकि, अ, कन्वीनियंट हो जाए कॉटन पैड में लेना। और बहुत ही जेंटल हैंड्स के साथ आप अपने अफेक्टेड एरिया में इसको आसा-, आराम से और आसानी से मसाज करिए। देखिए, आपको बिल्कुल भी, अ, स्ट्रेंथ अप्लाई नहीं करनी है। बहुत जेंटल हैंड से आप सिर्फ वहाँ के फॉलिकल्स को, ये जो, अ, पोर्शन हमने रेडी किया है उसको आपके रूट्स में दे रहे हैं। एंड येस, हल्का सा टिकलिंग सेंसेशन हो सकता है अगर आपको डैंड्रफ की परेशानी है, स्कैल्प में थोड़ी सी भी परेशानी है तो आपको हल्की सी इचिंग हो सकती है अनडाउटेडली। तो please use very very carefully. सिर्फ उसी एरिया में आपको इस्तेमाल करना है जहां आपको परेशानी है।
कई लोगों को पहले अटेम्प्ट में इचनेस फील हो सकती है, but believe me second attempt में आपके उस एरिया को इसकी आदत हो जाएगी और आपको टिकलिंग सेंसेशन, परेशानी वाली सेंसेशन महसूस नहीं होगी। हल्का सा टिकल इज नॉर्मल, लेकिन अगर आपको दर्द महसूस होता है या बहुत तेज जलन महसूस होती है तो मैं कहूंगी कि आप इमीडिएटली कॉटन पैड में हल्का सा शैम्पू लेके उसको वहां से हटा दीजिए। डू नॉट टेक रिस्क, हमें किसी भी प्रकार का कोई रिस्क नहीं लेना है। It's a very strong remedy. मैंने खुद इसको अपने लिए ट्राई किया है, कोई परेशानी मुझे नहीं हुई क्योंकि मैं नेचुरल रेमेडीज यूज करती हूँ नॉर्मली। अगर आपको ऐसे जन है कि स्ट्रॉन्ग रेमेडीज, सरसों का तेल वगैरह यूज नहीं करते हैं, तो आपके बाल इसके लिए शायद थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। Please take a patch test in very strong words, right. जब आप इसको अच्छे से मसाज कर लें तो आप अपने बालों को रहने दे सकते हैं, लाइक नॉर्मली जैसे बांधते हैं वैसे बांध कर दीजिए for approximately two to three hours, sufficient time. इतने में ही अपना काम कर देगा, ओवरनाइट रखने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आप एक नॉर्मल कपड़ा लेंगे, हल्का सा पानी मतलब गीला करेंगे उस कपड़े को और उस एरिया को अच्छे से वाइप ऑफ कर देंगे ताकि एक्सेस जो कुछ भी वहां पर है उसे हम हटा देंगे। देखिए यहाँ पर हमारा पर्पस था आपके रूट्स को वो न्यूट्रिएंट्स देना, वो पोटेंसी देना, इन इंग्रेडिएंट्स की वो ताकत वहां तक पहुंचाना जो कि हमने दी। हमने कुछ समय इंतजार किया और उसके बाद वाइप ऑफ कर दिया फ्रॉम दी टॉप। डन। इसके बाद आप कम से कम एक दिन के लिए रहने दीजिए और नेक्स्ट डे आप हेड वॉश करना चाहें तो कर सकते हैं। क्योंकि प्लेन वाटर से वॉश किया है तो स्मेल काफी हद तक कम हो जाएगी, लेकिन कंप्लीटली नहीं जाएगी। सो प्लीज बी श्योर, अगर आप सैटरडे को करना चाहते हैं कि संडे छुट्टी है तो आप ऐसा कर सकते हैं, बट प्लीज मेक श्योर कि येस थोड़ा सा स्टिंक करेगा, लहसुन यूज हुआ है भाई। Now answering few questions around the remedy. क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? जी बिल्कुल भी नहीं। अगर आप टीनेजर हैं तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, लेकिन टीनेजर से छोटे बच्चे आई वुड नॉट रिकमेंड, क्योंकि लहसुन बहुत स्ट्रांग होता है और बच्चे नहीं बता पाते हैं क्लियरली कि उनको क्या परेशानी हो रही है, किस तरह की परेशानी हो रही है। तो प्लीज़ छोटे बच्चों के लिए तो बिल्कुल ना। टीनेजर है तो पैच टेस्ट लीजिए, कंफर्टेबल है तो ट्राई कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। अगर आपके बालों में किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन है या कोई डैंड्रफ है, फ्लेकीनेस है, इस पर लगाने पर आपको डेफिनेटली टिकलिंग सेंसेशन, बहुत टिकलिंग नहीं बल्कि इचिनेस महसूस होगी। तो ये रेमेडियल भी हो सकता है कि आपके बालों की उस परेशानी को हल भी कर सकता है और एग्जैजरेट भी कर सकता है। तो पैच टेस्ट मैं बार बार बोल रही हूँ, प्लीज पैच टेस्ट लीजिए, it's a strong remedy. Do not think कि मैं आपको इस टॉनिक के बारे में डरा रही हूँ कि यू नो नेगेटिव हो जाता है this and that. Patch test लेके आपको क्लैरिटी हो जाएगी कि किस डिग्री में आपको किस मात्रा में इस्तेमाल करना है और फिर आप आसानी से कर पाएंगे। समझ में आया? डरने वाली कोई बात नहीं है, बहुत सिंपल रेमेडी है, घर पर रेडी की है, कोई केमिकल नहीं है, आराम से इस्तेमाल कीजिए एंड डोंट वरी।
क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स हैं? एक्सेस हर चीज़ का बुरा होता है और हर चीज़ के फिर वो नेगेटिविटी में चला जाता है, तो इसको आप पैच टेस्ट लेकर ही ट्राई करेंगे। अदरवाइज ऑब्वियसली इचनेस हो सकती है, रेडनेस हो सकती है, इन्फ्लेमेशन हो सकता है, तो please patch test and then try. Otherwise कोई साइड इफेक्ट एज सच आपको नहीं मिलेगा। क्या इसको ओवरनाइट लगा सकते हैं? It's a very strong remedy, I am repeating again. तो ओवरनाइट के लिए मैं रेकमेंड नहीं करूंगी, कुछ समय के लिए एज अ टॉनिक लगाइए और फिर वाइप ऑफ कर दीजिए, दैट मच इज सफिशिएंट। क्या हम इसके बड़े बैचेस बनाकर स्टोर कर सकते हैं? जी बिल्कुल भी नहीं। आप एक स्मॉल बैच बनाइए, ये 200 एम एल वाला है, ये 1 वीक तक सस्टेन कर जाएगा, इससे ज़्यादा आपको नहीं बनाना है। वीकली बनाइए फ्रेश, अ, बैचेस और यूज़ करते रहिए। क्या हम इसको एवरी सिंगल डे यूज़ करें? जी बिल्कुल, आप इसको हर दिन लगाइए, वाइप ऑफ कर दीजिए, ये आप कर सकते हैं, लेकिन आपकी वॉश साइकिल नॉर्मल ही रहेगी, हर दिन आपको शैम्पू नहीं करना है। तो आशा करती हूँ आपके जितने भी क्वेश्चंस रहे होंगे अराउंड दिस रेमेडी वो मैंने आंसर कर दिए हैं। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो please feel free to write down in the comment section. मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगी कि मैं आपके जो भी प्रश्न हैं उनका उत्तर दे सकूँ। अगर आपको कोई भी, अ, ऐसा टॉपिक है जो आप चाहते हैं कि जिसके बारे में मैं बात करूं, feel free to write down that also in the comment section. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take care. तो आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली क्लोव्स के बारे में पढ़ना है और उसका इन्फ्यूजन यहाँ पर करना है। तीसरा इंग्रेडिएंट जिसका इन्फ्यूजन यहाँ पर आप करेंगे वो है, क्या था?